वे गाइस हेलो अर्यवन सो वेलकम तो मैं चैनल देम अध्विट जोशी में सो आज का यह वीडियो लेक्ट जो है इस आप ट्लासिफिकेशन आफ प्लांट स्टेट बॉर्ड लास्ट पार्ट है जो आपका नाइन स्टेंड का लेसन है ओके सो क्लासिफिकेशन आफ प्लांट स्टार्ट करते हैं तो आपका नाइन स्टेंड का लेसन है यह एक एंड इस फो यह स्टेट बूर्ड सो हाइवर्यवन मैसल अध्वेद दिलिप जूशी आप अगर मेरे चैनल को नहीं रहेंगे तो प्लीज दो नट फरगेट तो लाइक एट शेयर इट एंड सब्सक्राइ चलो तो आपका प्लांट क्लासिफिकेशन क्या होता है प्लांट आपका जब आपका किंग्डम प्लांटे या एनिमी ले आते हैं प्लांटे में लग क्या प्लांट का क्लासिफिकेशन अभी यूनिवस में इतने सारे प्लांट से हर एक प्लांट का कुछ अलग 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 के नाम इसके लिए बहुत सारे साइन्टिस जिंके मालों में उन्हेंने तुल का नाम लेके राक लेकिन बहुत सारे साइन्टिस्ट आभी भी जुड़े हुए है आगे-ई-प्लांट की इंफमिशन एधर करने के लिए या करने के लिए प्लांट के सीड हम लोगो दिखते हैं बैरबर यह हम लोग सकते हैं कॉटन है आपका साइकल से जो प्लांट के उनके बाहर भार भी सिद्व का टे टेंगे नहीं पता नहीं चलिए चले का अंदर सेड्स कितने वॉटर मिलन हैं आपका है बाद में आता है Monocot and Dicot, Mono में लग क्या single दाना, Monocot में जैसे example हम लोग बोल सकते हैं आपका जब ही हम लोग आपका वटाना है, जैसे green peas बोलते हैं या हम लोग बोल सकते हैं groundnut, इसमें जब ही हम लोग चिलखा को लेंगे तो हम लोग एक एक दाना मिलेगा, that is called a Monocot and Dicot, Dicot का मलग क्या है, जैसे एक के अंदर बहुत सरे दानी लगे रहेंगे, जैसे example sunflower, sunflower के अंदर आपने कभी देखा ले, आपका जो black color का middle का पाट रहते हैं, बहुत सरे present रहते हैं, okay, so that is called a Dicot, okay, बाद में आता है Gymnosperm में आपका यहापके non-flouring में आता हैं, आपके mosses and ferns जिनका मलग क्या flowers नहीं है, खाली उनके mosses में क्या roots present नहीं है, and ferns में भी roots present नहीं है, लेकिन उनका दोनों का leaf का structure अलग हैं, यहापे कोई flower का development नहीं होता है, okay, so अभी हम लोग फिर से PDF की तरफ जाएंगे, so let's go towards the PDF copy, okay, so again we have moved to the PDF copy, तो हम लोग के lesson, हम लोग ने पहला सब्सक्राइब आपका kingdom plant, so first crypto games and fanerograms, crypto games मलग के scientific word that is a non flowering, जहापे flowers नहीं आते, fanerograms मलग क्या, जहापे flower आते है, okay, fanerograms में आपके दो तरह रहे ते, gymnosperman, angio, जिमनो मलग हमने देखा था, next seeds, angio मलग क्या, हम लोग बोल सकते, अन नेक सिर, मलग क्या, खुले आक से, व प्रूट को नहीं करें, fanerograms, flowering plant, and crypto, non flowering, अभी non flowering, आपको पढ़ने के लिए, एंजियो मलग में देखा है, dicot, single, monocot, dicot, double, and mono is your single, okay, so monocot and dicot, seeds का है, जैसे में आपको example, हम लोग ने पहले लिए, अभी आपको पढ़ने के लिए, exam में, यह हम लोग बोल सकते, lesson में क् to study about the thallophyta, आपके non flowering plants में है, bryophyta, and the last is your peace island है, तो उसे pronounce किया जाता है, teridophyta, okay, so आगे जाते हैं हम लोग, let's move ahead, okay, so आपका है पहला thallophyta, thallophyta हमें क्या दिये, these plants mainly growing water, पानी के अंदर ग्रो होते हैं, जैसे अलगे, अलगे, बुर्शी मंतक तला अपन, आपकी जो बारि आपके category के अंदर रहता, that is your thallophyta, अलगे, so आपके plants grow mainly in water, या जहाँ पर moisture condition जाते हैं, तो बारिश के समय देखो, आपकी दीवारों पर बहुत ज़्यादा हरी हम लोगों को दिखा देते हैं, अलगे जैसे दिखा देता है, it is very slippery, bryophyta, इने plants लग, ये particular plants को water लगते हैं, लेकिन reproduction के लिए, जैसे moss, moss मुला क्या, बहुत से हम लोगों ने कभी देखा रहे हैं, तालाब में, या हम लोगों छोटे लेक्स में, एक छोटे से आपके flowers जैसे, लेकिन leaves वाले structures रहते, वो भी, तो आपका लास्ट टेरीडोफाइटा, टेरीडोफाइटा हम लोगों से थोड़ा एडवांस प्लाइंट से क्योंकि एडवांस मुला क्या, इन जैसे थैलोफाइटा व्रावाइटा के अंदर रूट्स नहीं थे, या रूट्स रहते, लेकिन उनकी सोरी नॉन फ्लावरी मुलाइट फ्लावर्स नहीं रहते, तो टेरीडोफाइटा मैं एक जो बर्ट की जो फेदर रहते, पंक रहते, उनके तरह इनकी उसका structure रहता है, जिम्नोग जीम्नोग ने बोला, जैसे एक्जामपल साइकस, आपका नैच्रल कवरिंग सीड खुले आप से दिख सकते हैं, तो आपका एक्जामपल साइकस, आपका प्लैंट से नारियल की को कटिंगे नहीं तब तरह पता नहीं चलेगा अंदर सीट कितने प्रेजेंट है तो आगे देखते हैं लेट स्मूओ आहेट तो आगे है आपका थैलोफाइटा कैसे हम लोग को आ सकते हैं लिखने के लिए सकता है थैलोफाइटा के अंदर भी कोई इसे पार्ट्स नहीं है जैसे रूट स्टेम लिव स्ट्रक्ट्टर से या रूट जैसे च्छोटे बॉट् लेट स्ट्रक्टर रहते हैं आपके थैलोफाइटा कैसे यूनिस एक से बने या कभी कोई ज्यादा मुल्टि से लेकिन आपकी जो ब्रावयोफाइटा है वह हमेशा द्यार मुल्टि सेलुलर ओके आगे देखो या पी प्लांट्स कैसे फाइबर लेक बोड़ी मालब ठफ रहता है अगशामपल से रहता है अपका ब्रावयोफाइटा में इस ब्लांट्स में रिबन लाइक लॉड़ी रिबन लाइक जैसे बोड़िंग की प्रेजट है तीजए घ्यांपल या प्लावयोफाइटा के लिए और फ्यूने रिक्सीर या या आपकी एक्जामपल ले प मदलब डबल मोनोग्राइब क्या जो प्लांट सीर्स या उनली वन सिंगल कॉटी लोड़न रेजसे एक आम का एक्जम्पल लो आम देखो आम के अंदर एक की भी हम लोग सकते सीर्स प्रेजेंट एंड डायकॉर्स मनलब क्या दोस हुआ है और दो या दो से अधिक सीर्स प्रेजेंट रहेंगी अभी मोनोग्राइब क्या फाइबरस रूट रहते हैं एक दम फाइबरस में लाग क्या बहुत सारे रूट मजबूत भी रहते आपके इलोंगेट बड़े रहते एंड इनमें कैसे रहते डे हैं वेल डॉलप प्राइमरी अधिके आपका रूट रहेगा जिसे बोलते प्राइमरी वह एक ही रूट आपका बड़ा होते उसमें आपका वह सटेंस कैसे स्ट्रॉंग वेक्षट में बीच में तो एक एक साथ आगर एक वनसाइड लिए तो बरावर उसके उपोसित में लेंगे और यहां पर देखो आपके डायकौ्ट में कहा रहेगा लिए रेटिकुलेट मतलब क्या कि अगर मेरा यहां पर एक स्ट्रेम है तो चारों अगर मैंने देखा तो थ पूल जैसे स्ट्रक्चर हो सकते हैं एक स्टेंड को आपको चारों पार्ट में अगर आपका बंबू है बनाना है ओनियन है इसमें क्या है यहाँ है यहाँ बंगल ग्राम है या यह आपके बंगल में यहाँ आपके पूछा रहेंगा कि ऐसे कैसे मुनोकोट तो सिंगल है लेकिन कभी-कभी कुछ तो मैंगो आपके हम लोग बोल सकते हैं कि मैंगो की जो सीट्व डिवल्लप्मेंट होता है फ्रूट के पर आपके रहते बाद में होुऊआ हो बन जाते इसके लिए ि भी तक तो कैसे तो मैंने आपके बंगान आपके आपके एक इसमें अलग है हम लोग बोल से किया आपका honine कोकोनट आपका काफी है बनाना की आपके काफी है लोग बुरू बुरू करने के लिए साथ आपका यहां पर डीकव बंगाले ग्राम क्योँ दिए डाईकोट में पर चलका खरत तो हम लोग को एक इक हम लोग को दीख लेकिन ज्यादा में रहते हैं तो डाईकाट डाईकोट और इंड फड गेसो मोनोग ओके सो यहां पे एक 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 स्वागे जाते हैं हम लोग's लुंब अहेड आपका crypto games एंड क्रिप्ट गेंस मिल्गोंक मिल्गों क्या हुआ हें हुआ है to crypto games crypto cause आध क्रिप्टोगेंद क्या दे обяз ऺड़िव क्या दियुकोर्य इनके री प्रदूङोंट बर्रॉट सब्सक्रिक्षिश window रहें रहेते अहीं dov जोड़े अन्नेक सिट्स तो फैनल क्रिप्टोगेंस वाद में आपके यहां पर फॉर्मिशन से ग्रोथे आपके क्रिप्टोगेंस क्या पॉर्मिशन मलग क्या एंडूनाट प्रॉडुसिंग मलग क्या उनके खली जो स्पोस है छोड़े दाने रहते हैं वो शेर हो सकते या लेकिन सीड नहीं बनती लेकिन इनके अंदर कैसे सीड बनकी आपका बनते हैं आपके फैनर जो भी आप फ्रूट कहले को उनके इंदर सीड रहेगी इट विल एक्ट एसे एंब्रियो मुलाब वह सीड को मैंने मिट्टी के अंदर डाल देए तो वहां से नया प्लांट ग्र पहले पार देख रहे है और सवे ख्रीप्टोगाम का देख रहे है तो छोड़किंग टिशू दर एक्चुली क्रिप्टोगाम में लेकिन उसके अंदर एक कंडुक्टिंग टिशू प्रेजेंट है अभी हम लोग देख रहे दिखो इपन पार देख रहे फैनल आग्स में देखो conducting tissues आप प्रेजेंट इस पर में रहते हैं अन्नेक सेट्स में दोनों में आपके कंडेक्टिंग टीश्यूस प्रेजेंट हैं सब्सक्राइब क्रिप्टोगेंस बाद में मोनोकॉट डायकॉट देखो मोनोक óट में बाद मेंगत कि देखो कौन क्यूं क्शल कर सकते हैं आपके को मतल आपके प्रेजेंट में जछादा लगे देंगे घ्राउन अब लूサक्ते न थे एकी एक ही जाड के पर देखे तो सीड आपका आपका लेकिन आगे आगा स्ट्रक्ट्टर देखेंगे यह आपका एक आप नहीं रहेता बहुत तो यह इंगा बेंगा नापका चना मस्टरमल आपकी राई okay so these are the example for your monocot and dicot okay so thank you I hope you like this video and please do not forget to like it share it and subscribe it and please press the bell icon button so that you can get the latest notification about my videos thank you guys